गुल मॉनिंग मैं आज आप लोगों के सामने सिंपल प्रमानेटर टीश्यू का जो दो भाग बजा था कॉलिन काइमा और स्क्लेरन काइमा जिसमें कॉलिन काइमा के बारे में आपको आज बताने जा रहा हूं यह कॉलिन काइमा क्या होता है कि यह पैर्ण काइमेटर एक टाइप का पैर्ण काइमेटर सेल ही है लेकिन होता यह है कि पैर्ण काइमेटर सेल से में इंटर सिल्वर एस्पेसिस होते हैं और कॉलिन काइमा में इंटर सिल्वर एस्पेसिस के अंतरगत की जगा पर इक थिंडनेंग हो जाती है एक इस केमिकल्स का जमाव हो जाता है तो सेलोज का जमाव हो जाता है जिसके कारण जा और पर इंटरे सिलिणर ऐस्पेसिस था वहां पर क्या है कि एक मोटी परत बन जाती है जिसके कारण जो sail to sail के बीच में जो एक corners बनते हैं, वह corners में वह chemicals जमा हो जाता है, जिसके कारण क्या हैं? कि inter-silver spaces बिल्कुल negligible माना जाता है, या रहता भी है तो बहुत minute form रहता है, जिसको की like a dice देखा नहीं जा सकता है, अब यहां पर क्या है कि यह ठीकि्श जो होती है जो सेल और सेल के बीच में जो कॉर्णर्स बनते हैं उसमें जो धीकिनिंग सोती है जो जमाव होता है चैकिंव का उस जमाव के कारण पौधों को मेHAN уже सपूर्ट में रहता है अर्थात पौधों के अंदर में stiffness आती है मजबूती आती है तनाव आता है और उसके बाद यह सेल के अंदर में भेकुल्स बड़ा सा भेकुल्स होता है और यह सेल लेविंग होता है लेविंग होने के कारण यह पौधों को जो है तर्जिडिटी भीप्रदान करता था तर्जिडिटी तर्जिड होने के कारण इसमें तर्गर प्रेशर बढ़ जाता है और इस्टीफनेश कारण के थिकनिक्स के कारण यह दोनों कारण से यह पौधों को मेकिनिकल सपोर्ट देता है यह पौधों को फ्लेक्जिबिल भी बनाता है इस फ्लेक्जिबिलिटी के कारण पौधे जुक जाते हैं लेकिन तूटते नहीं पौधों की डालिया जुक जा जाती है और इसी flexibility के कार्ण ये पौधे आधी तुफान में तूट नहीं पाते हैं ये living sense होते हैं इसके corners में cancles का deposition हो जाता है सेल के अंदर निकलेस पाय जाता है उसके अंदर में एक irregular जाता है सेल वाल की बने ही होते हैं इस तरह से यह कॉलिन काइमा बहुत ही पौध्यों को सेल के ही जैसा है लेकिन इस ठीकनिक्स के कारण और इरेगुलिन वेकॉल्स के कारण इस तरह सेल के कारण इस तरह सेल के इसका जो सेप साइज है हुआ कुछ अलग देशा दिखता रहा है लेकिन यह एक टाइप का पैण कायमेटर सिल्स ही है यहां बोल्ड परस पर इसका कारेक्टर दिया हुआ है इस अनदर टाइप आप पैण कायमेटर टेशिव इस फाउंद इस फाउंद लीफ स्टॉक्स ब इस फ्लेक्जिबुल होता है इसके कारुख जुखते भी आंधी तुफान में तो ट्ूटते नहीं है नेक्स है इस जो प्रभाइया अमेकनिकल सपोर्ट और है यह वाल थिकनिस के कारणिय अड़्क अग्ज़ बूर को प्रदान करता है इस लिविं ब्रखन दुनिमस होता है इस इन एख इरिगलर होता है यह कोई फीक्स नहीं यह फिर इलोंगेटेद होगा जो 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 गुट बीच पे देख रहे हैं यह से लिए लिए दिधनीक्स जो है यह कमकल का जमाव है जिसके कान कहा किया एस्टीफ्नेस आ जाती है इसके करापन आ जाता है इसलिए हमें कमकल सपोर्ट करता है नेक्स्ट है द्यूटू थिगनिक्स और बहुत कम मात्रा में बहुत लिश्ट अमाउंट में इंट्रस्विल्ड इस्पेसिस होते हैं जो नेकट आई से दिखाई नहीं देता है वह माइक्रोस्कूप से देखने कर विश्य है को आई में इसमें दोनों में अलता है कि वहाँ इंट्रस्विल्राइश था यहां पर इंट्रस्विलरेस नाशिया जिगांग होता है बहुत को एक प्रदाबन करता है और हुआ ने सबस्कूप dirkनिक स्कूर्स से और विश्युप ऐसं पैंगनाफ हमक्रोंकोन हिरम पौधों के पतियों के जो डंठल होते हैं उसमें पाए जाते हैं और इसके नीचे पाए जाता है तो इस तरह से हम लोग देखते हैं कि यह कोलेंड काइमा यह परमार्मार्ण टीशू का एक यह तीसरा भाग है और इसका प्रोपर्टी आपने देखा यहां पर बोट पर पिक प्रोपर्टी तो आसा करता हूं कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा और किसी तरह की कमेंट्स उगरा हो तो फिर आगले वीडियो में आप बात कर सकते हैं जब तक के लिए जाहें गखर देंजर हो तो जब रचाने जहले कि पर प्रोपब के सकते हैं